Namashkar Dosto, electrical technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से किसी भी मोटर को एक टाइमर के द्वारा ऑपरेट कराएंगे, यानी कि यदि हमें मोटर को केवल आधे घंटे के लिए चलाना है या फिर एक घंटे के लिए चलाना है तो हम किस प्रकार से उसमें टाइमर का कनेक्शन करके उसका सर्किट डायग्राम को ड्रॉ करेंगे। ठीक है दोस्तों दोस्तों यहाँ पे आप एक ड्यूअल starter का कंट्रोल सर्किट और पावर सर्किट डायग्राम को देख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अब यदि आपको इस मोटर को चालू करना है तो आप क्या करते हो कि स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करते हो। जैसे ही आप इस पुश बटन को प्रेस करते हो तो आपका मोटर रनिंग करने लगता है, यानी कि चलने लगता है। ठीक है, यदि आपको इसको बंद करना है तो आप स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके इसको बंद करते हो। लेकिन दोस्तों, यदि आप इसी मोटर को केवल आधे घंटा चलाना चाहते हैं, यानी कि ये मोटर ऑटोमेटिकली आधे घंटे बाद बंद हो जाए, तो उसका wiring कैसे करेंगे? तो देखिए दोस्तों, इसके लिए हमें टाइमर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, और टाइमर का इस्तेमाल करके कैसे wiring करेंगे उसी के बारे में आज हम इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को आप Last तक देखिएगा और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस starter को बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें कॉन्टेक्टर और एक ओवरलोड relay की जरूरत पड़ेगी और उसके बाद में यहाँ पर हम एक स्टार्ट पुश बटन और स्टॉप पुश बटन का उपयोग करेंगे। ठीक है, और हमें यहाँ पर एक टाइमर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों, ये जो हमारा टाइमर है वो on delay timer है। ठीक है, इस टाइमर में हम टाइम सेट करके मोटर को ऑफ कराएंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर हम एक auto manual switch का भी इस्तेमाल करेंगे। ठीक है दोस्तों, auto manual selector switch का उपयोग इसलिए करेंगे ताकि यदि हमें मोटर बिना टाइमर के ऑन करना हो, यानी कि हमें टाइम पे बंद नहीं करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि सिलेक्टर स्विच का पोजीशन मैनुअल में सेलेक्ट करके मोटर को रन कराएंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, जितने समय तक हम मोटर को चलाना चाहें उतने समय तक चला सकते हैं। ठीक है, और यदि हम सेलेक्टर स्विच का पोजीशन ऑटो में सेलेक्ट करके मोटर को स्टार्ट करेंगे तो हमारा टाइमर काम करेगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों, यदि आपको on delay timer और off delay timer के बीच में डिफरेंस नहीं मालूम तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ। उस वीडियो में मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हूँ कि on delay timer क्या है और off delay timer क्या है और उनका उपयोग कहाँ पे करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे हमें control wiring करना है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको पावर wiring नहीं बताऊंगा। ठीक है, पावर wiring हर एक ड्यूअल starter का सेम ही होगा। ठीक है, यहाँ पे हम केवल control wiring करेंगे। ठीक है दोस्तों, control wiring करने के लिए हमें चाहिए फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो हमारा फेज और न्यूट्रल सप्लाई होता है उसको हम सीधे ही ले जाके कंट्रोलिंग नहीं करेंगे। यहाँ पे हम एक कंट्रोल एमसीबी का उपयोग करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा कंट्रोल एमसीबी है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों अब देखिए, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है और जो टाइमर है, इन दोनों को न्यूट्रल सप्लाई चाहिए। ठीक है, न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा एमसीबी था उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो टाइमर है इसके ए टू टर्मिनल यानी कि इस टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को लूप करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हमें केवल फेज सप्लाई का कंट्रोलिंग करना है। तो हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके जो हमारा ओवरलोड relay होता है उस ओवरलोड relay के 95 नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक वायर को कनेक्ट करते हैं और 95 नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जो 96 नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इसको हमें स्टॉप पुश बटन के इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट किए और इसको ले जाके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिए, ठीक है। अब जो हमारा स्टार्ट पुश बटन होता है उसको हमें इनकमिंग पावर सप्लाई देना है। तो इसको इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इसके इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। दोस्तों एक चीज़ याद रखना, जो हमारा स्टॉप पुश बटन होता है उसमें एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करते हैं और जो हमारा स्टार्ट पुश बटन होती है उसमें एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। दोस्तों यदि आपको ये नहीं मालूम कि किस प्रकार से हम NO NC pushbutton का उपयोग करते हैं और इनका कनेक्शन हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे आप क्लिक करिए और उस वीडियो को देख के एनओ एनसी का कॉन्सेप्ट जो है वो उसको क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो सिलेक्टर स्विच है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऑटो वाले पोजीशन पे wiring करेंगे, ठीक है। इसके लिए आप क्या करोगे कि ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है उसको ऑटो पोजीशन में सेलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। और उसके बाद आप क्या करिए, एक मल्टीमीटर के द्वारा कंटिन्यूटी टेस्ट करिए। जिस टर्मिनल पे आपने इस वायर को कनेक्ट किया था उस टर्मिनल से जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगी उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो टाइमर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा टाइमर था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गया, यानी कि टाइमर के कोयल में फेज सप्लाई मिल गया और यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई मिल गया, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा टाइमर है इसके ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट को भी पावर सप्लाई चाहिए, ठीक है। तो हमारा जो टाइमर होता है उसमें तीन कॉन्टैक्ट होते हैं, एक कॉमन टर्मिनल, एक एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि जो कॉमन टर्मिनल है यानी कि पंद्रह नंबर टर्मिनल, उसमें हम क्या करेंगे, ये जो हमारा ए वन टर्मिनल था उसमें से एक वायर को लूप करके पंद्रह नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे पंद्रह लिखा हुआ है, ठीक है। इस टर्मिनल के साथ हमने एक वायर को कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब जो हमारा टाइमर है उस टाइमर का जो एनओ कॉन्टैक्ट है, ठीक है, उस कॉन्टैक्ट से हमें एक वायर को कनेक्ट करना है और उसको ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर तो हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे जो हमारा timer का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब यदि मैं इस कंट्रोल एमसीबी को ऑन कर देता हूँ, ठीक है, और उसके बाद हमारा जो सेलेक्टर स्विच था उसको ऑटो पोजीशन पे सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद में मैं क्या करता हूँ कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन था इसको प्रेस करता हूँ, ठीक है। तो इसको प्रेस करने पे क्या होगा, हमारा मोटर स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। और जितना टाइम मैं timer में सेट किया हूँ, मान लेता हूँ कि ये जो हमारा मोटर था उसको मुझे तीस मिनट चलाना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इस timer में तीस मिनट का टाइम सेट कर दूंगा, ठीक है। तो जैसे ही तीस मिनट का टाइम कंप्लीट होता है तो क्या होगा, हमारा जो timer है वो मोटर को बंद कर देगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हमें स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके बंद करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। अब यदि मुझे उसके पहले ही मोटर को बंद करना है तो मैं यहाँ पे स्टॉप पुश बटन को प्रेस करके बंद कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हमने timer का कनेक्शन तो कंप्लीट कर दिया, ठीक है। अब यदि मुझे मोटर को बिना timer के द्वारा ऑन करना है, यानी कि मुझे आधा घंटा से ज़्यादा टाइम पे चलाना है मोटर को, तो कैसे करें, तो यहाँ पे हमें मैनुअल पोजीशन का उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच है, इस सेलेक्टर स्विच को हम मैनुअल पोजीशन पे सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। मैनुअल पोजीशन का कनेक्शन करने के लिए दोस्तों देखिए, ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच था, ठीक है, उसके एक टर्मिनल पे हम क्या करेंगे, यहाँ से वायर को लूप करके कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। मैंने क्या किया, ये जो टर्मिनल था इस टर्मिनल पे हमने एक वायर को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये जो हमारा सेलेक्टर स्विच था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि मल्टीमीटर के द्वारा कंटिन्यूटी करना है, ठीक है। अब इस टर्मिनल के द्वारा जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगी उस टर्मिनल पे हमें वायर को कनेक्ट करना है और उसको ले जाके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करता हूँ और इसको ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे कनेक्ट किया, इसका मतलब ये है कि यहीं पे कनेक्ट किया हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो वायर आया है यहाँ से वो यहाँ तक आया है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बस आपको शो कर दिया कि यहाँ पे कनेक्ट किया हूँ, लेकिन एक्चुअल में वो यहाँ पे कनेक्ट है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमने मैनुअल पोजीशन का कनेक्शन कर दिया, ठीक है। अब यदि मैं मोटर को मैनुअल पोजीशन पे स्टार्ट करता हूँ तो मोटर हमारा स्टार्ट होकर तुरंत बंद हो जाएगा। बंद क्यों होगा? क्योंकि हमने यहाँ पे होल्डिंग सर्किट नहीं बनाया, ठीक है। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए मैं क्या करूँगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो हमारा स्टार्ट पुश बटन था उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो कॉन्टेक्टर है इसका एनो कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल कर लूँगा, यानी कि यहाँ पे एक वायर को कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ से एक वायर को लूप करके यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब जो कॉन्टेक्टर का आउटगोइंग टर्मिनल है उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करता हूँ और उसको ले जाके यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम timer और सेलेक्टर स्विच का उपयोग करके एक मोटर को एक पर्टिकुलर टाइम के लिए चालू और बंद करा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।